हाय गाइस, गर्मियों के मौसम में tender coconut ice cream किसे नहीं पसंद है? और ये tender coconut ice cream देखने से ही कितनी ज़्यादा लाजवाब लग रही है ना। अगर आपने नेचुरल्स में tender coconut ice cream कभी खाई है तो I am sure उसका फ्लेवर आपको पता ही होगा। और ये जो रेसिपी है ये काफ़ी क्लोज है tender coconut ice cream से। आप देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा क्रीमी बनी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Tender coconut ice cream बनाने के लिए ऑब्वियसली tender coconut चाहिए। मैं ये ऑरेंज वाला नारियल यूज़ कर रही हूँ, लेकिन आप ग्रीन वाला नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। हमें इसका पानी नहीं यूज़ करना है, पानी आप पी लें और इसकी malai निकाल लें। अब आपको कोई भी स्टैंडर्ड कप यूज़ करना है, बेसिकली एक कप होना चाहिए। जो भी आपका मन करे आप एक कटोरी भी यूज़ कर सकते हैं, एक ग्लास यूज़ कर सकते हैं, कोई भी स्टैंडर्ड मेजरमेंट। एक कप आपको लेना है मिल्क पाउडर, इसमें हमें डालना है एक कप चिल्ड दूध। ये दूध जो है ये बिल्कुल ठंडा है। क्रीम हम यूज़ करेंगे अमूल क्रीम। अमूल क्रीम को पहले फ्रिज में रख दें, उसके बाद जब आप डब्बा खोलेंगे तो ऊपर का जो गाढ़ा पार्ट होता है वो यूज़ करना है। एक कप हमें लेना है क्रीम, आधी कप से थोड़ी ज़्यादा हमें यूज़ करनी है शक्कर। malai हमें यूज़ करनी है दो नारियल की। कोशिश करिए कि जो malai है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी ना हो, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं होनी चाहिए। अब एक मिक्सर के जार में सबसे पहले डालिए ठंडा दूध। इसमें हम डालेंगे फ्रेश क्रीम। सारी की सारी क्रीम गिरी नहीं, इसलिए मैं एक स्पून से इसे डाल दूंगी। अगर आपको वेट वाले मेजरमेंट्स चाहिए तो वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। इसके अलावा फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ कोकोनट मिल्क पाउडर। सिर्फ one tablespoon coconut milk powder मैंने डाला है। रेगुलर मिल्क पाउडर, मैं काउ का मिल्क पाउडर यूज़ कर रही हूँ। चीनी भी डाल लेंगे इसके अंदर, और जो नारियल की malai है उसे भी डाल लेना है। बेसिकली नारियल की malai भी करीबन एक कप जितनी है। अब ये सारे Ingredients को blend करके एक स्मूथ सा मिक्सचर हमें बना लेना है। बस दो से तीन मिनट के लिए आप इसे blend करें और बस ये जो आइसक्रीम का बेस है ये तैयार हो गया। अब हमें इसे भरना है कोई container में। मैं एक एल्यूमिनियम का जो बेकिंग container होता है वो यूज़ कर रही हूँ। सारा का सारा मिक्सचर ट्रांसफ़र कर लें। ऊपर थोड़ी सी जगह आपको छोड़नी है। अगर आप एकदम ऊपर तक भरेंगे तो यूजुअली क्या होता है, फ्रीज़र में सेट होने पे आइसक्रीम हल्की सी एक्सपैंड होती है, इसलिए थोड़ी सी जगह छोड़नी है। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे क्लिंग फिल्म।
ये जो क्लिंग फिल्म है हमें इस तरीके से लगाना है कि उसका जो सरफेस है वो icecream के बेस पे टच होना चाहिए, इस तरीके से। इसे बहुत जेंटली करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे तो फिर ये काफ़ी नीचे चला जाएगा, इसलिए बहुत ज़्यादा प्रेशर ना लगाएं। ऐसा करने से एयर जो है वो अंदर नहीं जाएगी, एयर नहीं जाएंगी तो आइस क्रिस्टल ज़्यादा नहीं बनेंगे। अब हम इसे पाँच से छः घंटे के लिए फ्रीज़ कर लेंगे। इसे बहुत जेंटली करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे तो फिर ये काफ़ी नीचे चला जाएगा, इसलिए बहुत ज़्यादा प्रेशर ना लगाएं।
अब पाँच से छः घंटे के बाद आप देखेंगे जो icecream है वो काफ़ी हार्ड होके फ्रीज हो गई है।
ऐसा करने से एयर जो है वो अंदर नहीं जाएगी, एयर नहीं जाएंगी तो आइस क्रिस्टल ज़्यादा नहीं बनेंगे।
ये जो स्टेप है वैसे तो ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप इस icecream को चार से पाँच घंटे में या फिर आपका फ्रीज़र जिस तरीके से काम करता है उसके हिसाब से।
अब हम इसे पाँच से छः घंटे के लिए फ्रीज़ कर लेंगे। आप उसे खा सकते हैं, लेकिन ऐसा करने से जो आइस क्रिस्टल्स है वो काफ़ी कम हो जाएंगे। अभी मैं जो कर रही हूँ ये बेसिकली मैं icecream को लूज़ करने की कोशिश कर रही हूँ एजेस से। आप इसको थोड़ी देर के लिए पानी में भी अगर डुबोएंगे तो भी ये आसानी से निकल आएगा। मैं एक छोटा और एक बड़ा नाइफ यूज़ कर रही हूँ। बस ये जो icecream है इसे इस मोल्ड से निकाल लेना है हमें। ये देखिए मैंने इसे निकाल लिया। अब मैं इसके छोटे छोटे पीसेस करूँगी। अब बेसिकली हम icecream को blend करेंगे ताकि जो इसके आइस क्रिस्टल्स है वो टूट जाए। ये देखिए मैं icecream को काट रही हूँ। जैसे हम कुल्फ़ी रोल वाली कुल्फ़ी काटते हैं बिल्कुल उसी तरह हमें इसे कट करना है। ऐसे कटिंग करने के लिए आपको एक काफ़ी तेज़ धार वाला नाइफ चाहिएगा और थोड़ा सा प्रेशर भी लगाना पड़ेगा। icecream बिल्कुल बर्फ़ जैसी पत्थर हार्ड नहीं है, लेकिन क्योंकि ये फ्रोज़न है इसलिए थोड़ा सा प्रेशर आपको लगाना ही पड़ेगा। ये आप देखेंगे कि काफ़ी सही ढंग से ये कट रही है। हम कोशिश करेंगे कि छोटे-छोटे पीसेस करें ताकि इसे पीसने में आसानी हो जाए। और ये देखिए icecream को मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब मैं इसे ट्रांसफ़र करूंगी एक मिक्सर में। सारी की सारी icecream जो उसका हल्का सा मेल्टेड पोर्शन है, सारा का सारा कुछ आपको डालना है इस मिक्सर ग्राइंडर में। अब हम इसे blend कर लेंगे। blend करने के बाद ये कुछ इस तरह दिखेगी। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सर्व जैसा होता है वैसा तैयार हो गया है। इसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब एडिशनल फ्लेवर के लिए हम यूज़ करेंगे चॉप की हुई malai. वैसे तो ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप चॉप की हुई malai डालेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। एक और बार रिपीट करूँगी, बहुत ज़्यादा पतली malai नहीं लेनी है, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटी malai भी नहीं लेनी है। इसे मैंने बिल्कुल चॉप कर लिया है। ये देखिए।
छोटी छोटी पीसेस malai के मैं डाल रही हूँ इस icecream बेस में और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जब भी आप icecream का एक बाइट लेंगे तो बीच बीच में tender coconut के पीसेस आएंगे and that will taste amazing. अब सेम मोल्ड में ये जो icecream का बेस है हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। अभी आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल स्लशी सा है। सारा का सारा बेस आप ट्रांसफ़र कर लें। एक बार फिर हमें इसे लेवल करना है ताकि ऊपर से ये बिल्कुल स्मूथ हो जाए। ये देखिए काफ़ी परफेक्ट लग रहा है ये। ट्रस्ट मी, आपने ऐसी tender coconut icecream कभी घर पे नहीं बनाई होगी ना खाई होगी। काफ़ी सिंपल है, इसके लिए ना whipping cream चाहिए ना कुछ, आसानी से बन जाता है। एक बार फिर सेम क्लिंग फिल्म से हम इसे कवर कर लेंगे जैसे पहले किया था बिल्कुल उसी तरह। जो सरफेस है वो ऊपर क्लिंग फिल्म पे टच होना चाहिए। अब मिनिमम तीन से चार घंटे आप इसे सेट होने दें ताकि ये अच्छे से फ्रीज हो जाए। ये देखिए बस icecream तैयार हो ही गई है। मैं आपको एक स्कूप निकाल के दिखाती हूँ ताकि आपको समझ सके कि ये कितनी ज़्यादा क्रीमी है। ये देखिए, है कि नहीं परफेक्ट। चलिए यहाँ मैं आपको एक टिप देती हूँ। icecream सर्व करने से पहले फ्रीज़र से दस मिनट पहले निकाल लें। इससे जो icecream है थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी और आपको स्कूप करने में आसानी होगी। I promise you, आपने कभी ऐसी tender coconut icecream घर में खाई नहीं होगी। प्लीज़ इसे ट्राई करिए। ये इतना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है कि भाई मैं तो रेजिस्ट नहीं कर सकती। आप भी इसे बनाइए, खाइए और एंजॉय। आपके रोज़ के खाने को यमी और इजी बनाना यही मेरा मिशन है। अगर मेरी सारी रेसिपीज पसंद आ रही है, don't forget to subscribe to the channel. और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है, do comment on it, like it and share.